हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? देखें, इस समय विगत कुछ दिनों से दक्षिणी पश्चिमी मानसून 2023 के संदर्भ में कुछ नकारात्मक इन्फॉर्मेशन आ रही, सूचनाएं आ रही हैं और विश्व भर की तमाम वैज्ञानिक एजेंसियां चेतावनी जारी कर दी हैं कि इस वर्ष यानी 2023 के दक्षिणी पश्चिमी मानसून को अल नीनो प्रभावित करेगा। अब देखो, जहां तक मानसून का, दक्षिणी पश्चिमी मानसून का प्रश्न है तो हम भारतीय उपमहाद्वीप के साथ साथ संपूर्ण दक्षिणी पूर्वी एशिया के लिए एक आशा की किरण होती है। और ये कहा जाता है, क्या कहा क्या जाता है, ये सार्वभौमिक सत्य तथ्य है कि संपूर्ण उपमहाद्वीप के साथ साथ दक्षिणी पूर्वी एशिया की अर्थव्यवस्था के लिए यह एक वरदान है। और कहा भी जाता है जाता है कि क्षेत्र की अर्थव्यवस्था के लिए मानसून एक जुआ है, आई तो बाजी जीत गए, नहीं आई तो बाजी हारने का हमेशा अंदेशा रहता है। तो संयुक्त राज्य अमेरिका की वैज्ञानिक एजेंसियों के साथ साथ विश्व की तमाम एजेंसियां इस सूचना को प्रसारित कर रहे हैं कि इस वर्ष अल नीनो का प्रभाव होगा। अब देखो, अल नीनो का प्रभाव होगा, जब मानसून की हम बात करते हैं तो मानसून एक जटिल तंत्र है। जटिल तंत्र कैसा है कि यह एक ऊष्मागतिक जटिल तंत्र अर्थात थर्मोडायनेमिक्स कॉम्प्लेक्स सिस्टम है जो अति परिवर्तनशीलता का शिकार रहता है। यानी कहने का मतलब इसमें अत्यधिक परिवर्तनशीलता देखी जाती है और यह अनेक कारकों से प्रभावित होता है। और इन कारकों को अगर देखें तो प्रमुख जो कारक हैं मानसून को प्रभावित करने वाले, वो जैसे जेट स्ट्रीम की स्थिति, दक्षिणी महासागरों में दक्षिणी दोलन की परिस्थिति क्या है, इंडियन ओशन डाइपोल क्या है, इसके साथ साथ अल नीनो तथा ला नीनो, लालीना, अल नीनो तथा लानीना की परिस्थितियां क्या हैं। तो अल नीनो और लानीना सबसे प्रमुख कारकों में से एक हैं। तो सबसे पहले हमें ये देखना है कि इस वर्ष वास्तव में अल नीनो अगर आ रहा है, अल नीनो का प्रभाव है, तो किस प्रकार से हमारी भारतीय मानसून प्रभावित होगी। और यह पूरे उपमहाद्वीप के सरकारों के साथ साथ पूरे दक्षिणी पूर्वी एशिया की सरकारों के लिए चिंता का विषय है, क्योंकि ये मानसून सिर्फ हमारी अर्थव्यवस्था नहीं, अगर अर्थव्यवस्था के साथ देखें तो हमारी सामाजिक, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक एवं आर्थिक गतिविधियों को भी पूर्णतः प्रभावित करती है। तो इसको समझने के लिए हम क्या करते हैं कि सबसे पहले मानसून की सामान्य परिस्थिति को देखते हैं कि मानसून को किस प्रकार से यह महासागरीय भाग या महासागरों में जो परिवर्तन हो रहा है प्रभावित करता है। वैसे तो मानसून अगर हम बात करें तो एक संशोधित व्यापारिक पवनें होती हैं जो आर्द्रता से लदी होती हैं और संबंधित क्षेत्रों को भौतिक रासायनिक प्रक्रिया के द्वारा प्रभावित करती हैं, बेसिकली भौतिक प्रक्रिया के द्वारा। तो आकर सबसे पहले हम ये देखते हैं कि मानसून की सामान्य परिस्थितियां क्या-क्या होती हैं और कैसे आती हैं। तो हम मानचित्र पर चलते हैं और आपको समझाने की कोशिश करते हैं। अब देखें, जब संपूर्ण विश्व के मानचित्र को हम देखते हैं तो ये विषुवत रेखा है, ये अफ्रीका महाद्वीप, एशिया महाद्वीप, और इसके साथ था ऑस्ट्रेलिया और ये दक्षिणी अमेरिका। तो सामान्यतः जब अल नीनो के संदर्भ में हम बात करते हैं या दक्षिणी महासागरीय की परिवर्तन की बात करते हैं कि किस प्रकार से मानसून को प्रभावित करती है, तो यहाँ से सामान्यतः हम स्थिति ये देख रहे हैं कि हिंद महासागर है, ये दक्षिणी प्रशांत महासागर है। तो सामान्यतः जब इन परिस्थितियों का हम अध्ययन करते हैं तो यहाँ पर एक परिवर्तन देखा जाता है, एक विचलन देखा जाता है, एक डायनेमिक्स होता है जिसको हम कहते हैं दक्षिणी दोलन, साउदर्न ऑसिलेशन। इसमें सामान्यतः क्या होता है कि जब हिंद महासागर में निम्न वायुदाब होता है, अत्यधिक तापमान होता है तो निम्न वायुदाब होता है, वहीं पर जब दक्षिणी प्रशांत महासागर में उच्च वायुदाब की स्थिति होती है तो यह परिस्थिति हमारे मानसून के लिए सामान्य होती है। तो जब यहाँ पर उच्च वायुदाब होगा, यहाँ निम्न वायुदाब होगा, तो व्यापारिक पवनें सामान्य गति से क्या होंगी, आगे बढ़ेंगी और यहाँ से फिर कोरियालिस बल से प्रभावित होकर पूरे उपमहाद्वीप के साथ इस दक्षिणी पूर्वी एशिया को प्रभावित करती हैं, जिससे पूरा जनजीवन क्या होता है, सकारात्मक रूप से प्रभावित होता है। यद्यपि कभी-कभी बाढ़ आ जाती है, लेकिन ये हमारे लिए ज़रूरी है। अगर ये परिस्थिति बदल गई कि इधर उच्च वायुदाब हो गया, इधर निम्न वायुदाब हो गया, निम्न वायुदाब का तात्पर्य क्या हुआ कि यहाँ पर परिस्थिति क्या हो गई कि यहाँ पर अचानक अल नीनो आ जाता है। अल नीनो, अल नीनो क्या होता है कि कुछ वर्ष के अंतराल पर यहाँ पर जब प्रति विषुवत रेखीय धारा चलती है, यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो प्रति विषुवत रेखीय धारा चलती है और अनेक कारणों के कारण ये गर्म हो जाती है। तो यहाँ पर 3 डिग्री से लेकर 36 डिग्री के मध्य एक सामयिक गर्म जल धारा की उत्पत्ति होती है जिसे अल नीनो कहते हैं। जहाँ तक अल नीनो टर्म का सवाल है, यह स्पेनिश भाषा से लिया गया और दिसंबर के महीने में आता है, तो इसको नाम दे दिया गया चाइल्ड ऑफ क्राइस्ट, ने ईसा मसीह का बच्चा, ठीक, ईसा मसीह का शिशु। तो वो ये प्रवृत्ति देखी जाती है। तो सामान्यतः इस पर डिटेल हम बात नहीं करेंगे अभी, किसी दूसरे वीडियो में करेंगे। तो अल नीनो आ गया तो तापमान बढ़ा देगा, तो यहाँ पर लो प्रेशर हो जाएगा। इसके अपेक्षा इन महासागरीय क्षेत्र में क्या होगा, अपेक्षाकृत हाई प्रेशर आएगा, तो व्यापारिक पवनें अवरुद्ध हो जाएंगी और मानसून भी क्या होगी, अवरुद्ध हो जाएगी। सामान्यतः ये देखा जाता है दक्षिणी महासागरीय दोलन में। अब इसमें अगर हम बात करें कि वर्तमान की जो सूचना दी गई बेसिकली यूएस एजेंसियों के द्वारा, संयुक्त राज्य अमेरिका की जो वैज्ञानिक संस्थाएं हैं वो वार्निंग दे रही हैं कि इस साल अल नीनो का प्रभाव होगा। और पिछले कुछ वित्त वर्ष में जब हमने देखा कि 19 20 20 21 21 22 वाले वित्त वर्ष में ला नीना का प्रभाव था तो मानसून हमारे यहाँ अपेक्षाकृत सामान्य रही, लेकिन इस वर्ष फिर अल नीनो का प्रभाव देखा जा रहा है। अगर विगत दशक में हम देखें तो अल नीनो का सबसे ज़्यादा प्रभाव कब हुआ, तो सबसे ज़्यादा प्रभाव हम कब देखें, उन्नीस सौ बयासी तिरासी में, 82 83 में। फिर इसके बाद उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे में इसका ज़बरदस्त प्रभाव हुआ, जिसके कारण इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस में भयंकर सूखा आ गया और कैलिफोर्निया, इन क्षेत्रों में जब हम देख रहे हैं तो कैलिफोर्निया और पेरू की तट जहाँ पर आटाकामा का रेगिस्तान है, जहाँ पर सामान्यतः शुष्कता रहती है, यहाँ पर भयंकर बाढ़ आ गई। तो ये परिस्थितियाँ होती हैं, लेकिन जो सूचना उस संदर्भ में हम लोग उस, उस प्रसंग को लेते हैं, किस प्रकार से हम देखते हैं, तो देखें सबसे पहले हम देखते हैं ये स्थिति, कंडीशन ऑफ ला नीना। ला नीना में एकदम समान स्थिति होती है। जैसा कि हम जानते हैं कि यहाँ पेरू की जलधारा है, देखें ये पेरुअन करंट है, तो पेरू की जलधारा अति शीतल जलधारा है और यहाँ पर जब हम देखते हैं तो ऑस्ट्रेलिया के पास भी क्या होती है, एक गर्म जलधारा आती है जिसको कहते हैं पूर्वी ऑस्ट्रेलियाई जलधारा यहाँ से चलती है। क्या चलती है? पूर्वी ऑस्ट्रेलियाई जलधारा यहाँ से चलती है। यह अत्यधिक, यह भी क्या होती है, गर्म होती है। तो यहाँ शीतल, यहाँ गर्म, यहाँ से क्या हुआ, एक तरह से प्रेशर ग्रेडियंट, ग्रेडियंट बन गया, हाई प्रेशर लो प्रेशर। फिर यहाँ पर देखो, यहाँ पर फिर क्या हुआ कि एक हाई प्रेशर आया, तो यहाँ पर क्या हुआ कि एक जलधारा चलती है जिसको हम कहते हैं पश्चिमी पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की जलधारा, जो कि शीतल है, कोल्ड है, तो यहाँ हाई प्रेशर, और यहाँ फिर मोजाम्बिक की जलधारा चलती है तो वो स्थिति क्या आ जाती है, मोजाम्बिक का गुलहास की जलधारा अपेक्षा की गर्म कहती है लो प्रेशर। तो high pressure low pressure, high pressure low pressure. यहाँ देखो हमने दो तीर लगाया, तो यहाँ आप समझे कि यहाँ हाई प्रेशर बहुत ज़्यादा है, उसी तरह से यहाँ लो प्रेशर बहुत ज़्यादा है, फिर यहाँ पर सामान्य हाई प्रेशर या सामान्य हाई लो प्रेशर। तो यहाँ से मानसूनी पवन जो व्यापारिक पवनों के रूप में है, क्या मिल रहा है, ड्रिफ्ट मिल रहा है, वो ड्रिफ्ट के कारण एक्सेलरेट होकर यहाँ आती हैं और जैसे यहाँ पर मेस्केरियन द्वीप के आसपास पहुँचती हैं तो सूर्य के उत्तरायण दक्षिणायन वाली परिस्थिति के कारण, उत्तरायण के कारण ये क्या होता है कि वास्तव में जो विषुवत रेखा कार्यात्मक उत्तर की तरफ है तो ये हवाएं इधर जाती है, लेकिन घूर्णन गति के प्रभाव से जो कोरियालिस बल उत्पन्न होता है उसके प्रभाव में आकर अपनी दाहिनी ओर मुड़ जाती हैं और संपूर्ण भारतीय उपमहाद्वीप के साथ साथ ही दक्षिणी पूर्वी एशिया को पूर्णतः प्रभावित करती है। तो ला नीना की कंडीशन में क्या होता है, मैं यहाँ हूँ कि ला नीना के कंडीशन में यहाँ कुछ विशेष परिस्थितियां बनती हैं और ये अत्यधिक शीतल हो जाती है। पेरू की जलधारा के साथ साथ यहाँ जो सागरी सतह है अत्यधिक शीतल हो जाता है, जो थ्रेशोल्ड माना जाता है तापमान का 24 डिग्री सेंटीग्रेड। तो अगर 24 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे तापमान हुआ तो क्या हो जाती है, ला नीना की स्थिति आ जाती है। और ला नीना भी स्पेनिश शब्द है, इसका शाब्दिक अर्थ है चाइल्ड ऑफ वुमेन, स्त्री का बच्चा जो सॉफ्ट है। तो यहाँ अगर हाई प्रेशर है तो यह स्थिति हमारे लिए मानसून के लिए सरप्लस हो जाती है। जब ला नीना की स्थिति आती है तो यहाँ से व्यापारिक पवनें ड्रिफ्ट पा जाती है, प्रेशर ग्रेडियंट और तीव्रता से आती हैं और संपूर्ण उपमहाद्वीप के साथ साथ पूरे के पूरे इस दक्षिणी पूर्वी जो द्वीप समूह में इंडोनेशिया, मलेशिया, हिंद, चीन, फिलीपींस वगैरह को वर्षा से सराबोर कर देती हैं। तो ये स्थिति होती है ला नीना की। तो अभी तक स्थिति क्या देखी गई, 19 20 20 21 21 22 में स्थितियां काफी सामान्य थी और ला नीना की हल्की फुल्की परिस्थिति देखी गई। तो वर्षा हमारी जो दक्षिणी पश्चिमी मानसून से जो वर्षा का अवक्षेप हुआ वो क्या था, सामान्य से कुछ ज़्यादा ही था। लेकिन इस वर्ष जो यूएस एजेंसियों के साथ साथ अन्य वैज्ञानिक एजेंसियां जो दे रही हैं, सूचना दे रही हैं, ये पूरे विश्व के साथ, पूरे इस उपमहाद्वीप के साथ साथ दक्षिणी पूर्वी एशिया के साथ साथ सारे विश्व के लिए चिंता का विषय है, क्योंकि वैश्विक अर्थव्यवस्था, अगर भारत की अर्थव्यवस्था और इन देशों की अर्थव्यवस्था थोड़ी भी नकारात्मक होती है तो वैसे भी विश्व की, विश्व में मंदी चल रही है, तरह तरह की समस्याएं हैं, तो और मंदी का शिकार हो जाएगा। तो यह चिंता का विषय है। लेकिन इस चिंता को, चिंता का तो विषय है, लेकिन हम इसको कैसे समझेंगे? तो देखिए दूसरी कंडीशन है, ये कंडीशन है condition of El Nino. El Nino condition में क्या होता है कि देखें आप, यहाँ पर अचानक गर्म जलधारा आ गई और पेरू की जलधारा यहाँ क्षीण नजर होती आ रही है सामयिक रूप से, और ये दिसंबर के महीने में आता है तो अल नीनो करंट आ गई। अल नीनो करंट की स्थिति क्या है कि पहले ये बताया जाता था दो चार दशक पहले कि तापमान में दो से चार से पाँच डिग्री सेंटीग्रेड की वृद्धि हो जाती है, तीन से चार डिग्री सेंटीग्रेड की, लेकिन यह वृद्धि बहुत ज़्यादा है क्योंकि महासागरीय भागों में जो टेम्परेचर ग्रेडियंट है एक डिग्री से कम रहता है दैनिक तथा वार्षिक, यानी कहने का मतलब कितना हो गर्मी पड़े, कितना हो भयंकर से भयंकर गर्मी पड़े, स्थलीय भाग में 50 डिग्री से ऊपर तापमान चला जाए और शीतलता पड़े तो माइनस पचास तक आ जाए, लेकिन इसका कोई इम्पैक्ट यहाँ नहीं पड़ता है क्योंकि ये कॉम्प्लेक्स सिस्टम, बड़ा सिस्टम है, जल, जल का जो सिस्टम है बड़ा सिस्टम है, इसमें बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं होता। बहुत ज़्यादा परिवर्तन होगा तो zero point zero point zero three degree centigrade का परिवर्तन होगा। उस स्थिति में देखा जाए कि चार डिग्री टेम्परेचर अगर बढ़ गया तो बहुत ज़्यादा है। लेकिन वर्तमान में देखा जाए कि जलवायु परिवर्तन की जो परिस्थितियां आ रही हैं, वैश्विक परिस्थिति है, तो अल नीनो के कारण दस डिग्री सेंटीग्रेड तक तापमान बढ़ जा रहा है, जहां थ्रेशोल्ड यानी एक सीमा चौबीस डिग्री सेंटीग्रेड की अधिकतम है, उसको क्रॉस करके ये तीस के ऊपर चला जाता है, तो यहाँ अत्यधिक लो प्रेशर आ गया। अब देखो यहाँ हाई प्रेशर होना चाहिए, अल नीनो की स्थिति में क्या आया, अत्यधिक निम्न वायु दाब आ गया। जब निम्न वायु दाब आ गया तो उसकी अपेक्षा यहाँ पर क्या हो गया, उच्च वायु दाब, और यहाँ जो परिस्थितियां ये क्षीण हो गई। तो जो व्यापारिक पवन है, देखो अब छोटी छोटी व्यापारिक पवनें दिखाएंगे क्योंकि व्यापारिक पवनों का जो संचार प्राकृतिक रूप से हो रहा है, नेचुरली जो सामान्य होता है वो असामान्य हो जाता है, ये हवाएं इधर नहीं आ पाती हैं व्यापारिक पवनें, इस कारण अपना मानसून क्या हो जाता है, अवरुद्ध हो जाता है। तो इस वर्ष दो हज़ार तेईस के लिए ये चिंता का सबब है, चिंता का विषय है कि अगर अल नीनो विकसित होता है तो दक्षिणी पश्चिमी मानसून अगर हमारी धोखा देगी तो हमें आगे की रणनीति क्या अपनानी होगी। तो ये स्थिति आई है किसकी, अल नीनो के संदर्भ में। तो अल नीनो अगर आता है तो ये परिस्थिति हो सकती है।
तो अब देखने वाली स्थिति है कि मई जून के महीने में परिस्थितियाँ क्या होती हैं, और ये चेतावनी भी जारी कर दी गई कि इस साल अल नीनो आएगा तो गर्मी भी भीषण आएगी। लेकिन कभी-कभी परिस्थितियाँ ऐसी होती है कि इसके बावजूद, अल नीनो के प्रभाव के बावजूद यहाँ पर एक इंडियन ओशन डाइपोल बनता है। इंडियन ओशन डाइपोल की स्थिति अगर सकारात्मक रहे तो इस प्रभाव को भी ये न्यूनीकृत कर देता है। तो ये अब परिस्थिति है, भविष्य के गर्भ में छुपा हुआ क्या इंडियन ओशन डाइपोल इसको न्यूट्रलाइज कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। तो ये सूचना आ रही है कि 2023 की मानसून पर अल नीनो का काला छाया धीरे-धीरे बढ़ रहा है। अब भविष्य में देखा जाए 2-3 महीने के अंदर जब मानसून का संचार होगा, अच्छी तरह से हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है। तो आशा करता हूं कि ये जो सूचना इस संदर्भ में जो आपको नॉलेज दिया गया आपके लिए प्रासंगिक होगा। Okay, thank you very much.